श्री राम जन्मभूमि अयोध्या में 22 जनवरी को होने वाली प्राण प्रतिष्ठा कार्यक्रम के दौरान प्रभु श्री राम जी के आगमन की खुशी में विश्व भर में खुशी मनाई जा रही है। इसी के उपलक्ष्य में विद्या भारती पंजाब के कोषाध्यक्ष विजय ठाकुर, विद्या भारती पंजाब उत्तर क्षेत्र संगठन मंत्री विजय नड्डा, प्रांत संगठन मंत्री राजेंद्र, महानगर सह संयोजक मनीष, महामंत्री नवदीप शेखर, सदस्य दिनेश परमार और प्रांत सोशल मीडिया प्रमुख शिवम दैनिक सवेरा के मुख्य कार्यालय सवेरा भवन जालंधर में पहुंचे, जहां पर उन्होंने पत्रकारों से बातचीत करते हुए कहा कि भगवान श्री राम सभी के आराध्य हैं। देश ही नहीं पूरे विश्व में प्रभु श्री राम को मानने वाले हैं और उनके आदर्शों पर चलने वाले हैं। इसी से ज्ञात है कि अब राम राज्य आने वाला है। उन्होंने कहा कि 500 वर्षों के बाद जो ऐतिहासिक जीत हासिल हुई है, आगे उन्होंने कहा कि अयोध्या में श्री Ram Mandir में बारह बजकर दस मिनट से लेकर एक बजे तक प्राण प्रतिष्ठा के कार्यक्रम के हम सभी सहभागी बनेंगे और उस पल को हम देखेंगे। इससे बड़ा सौभाग्य हम सबके लिए और कोई नहीं हो सकता। इस दौरान सभी देशवासियों को इस शुभ घड़ी की शुभकामनाएं दी। जालंधर से हलचल के लिए कैमरामैन कुलदीप सिंह की रिपोर्ट।
अपि स्वर्णमयी लंका नामे लक्ष्मण रोचते, जननी जन्मभूमिश्च स्वर्गादपि गरीयसी। देशभक्ति, धर्म, संस्कृति के प्रतीक मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान श्री राम के जन्मभूमि पर 500 वर्षों की प्रतीक्षा के पश्चात करोड़ों राम भक्तों के स्वप्न को साकार देखने का अवसर हम सबको प्राप्त हो रहा है। यह हमारा बहुत बड़ा सौभाग्य है। Ram Mandir से राष्ट्र मंदिर की यात्रा पर हम सबको आगे बढ़ना है। राम राज्य दैविक दैहिक भौतिक तापा, राम राज काहू नहीं व्यापा, अर्थात भगवान राम के स्वप्नों का भारत, इस देश में कोई भी गरीब, कोई भी शोषित, कोई भी पीड़ित ना रहे, ये भगवान रामचंद्र भगवान की ये इच्छा है। इसलिए हमारे पूर्वजों के त्याग, तपस्या और बलिदान के परिणाम स्वरूप हमने अपना एक स्वप्न साकार किया है। अब दूसरे स्वप्न के लिए हम सबको जुटना है। ऐसे भारत का निर्माण करना है जहाँ पे भगवान श्री राम जी की कल्पना का राष्ट्र बन सके। एक बार फिर 22 जनवरी को होने वाली सबसे बड़ी दीपावली के अवसर पर आप सबको बहुत बहुत शुभकामनाएं। हम पूरे उत्साह के साथ, जोश के साथ 22 जनवरी को अपने जीवन का स्मरणीय दिवस बनाएं। इसी निवेदन के साथ जय श्री राम।
जय श्री राम। भगवान राम सभी के आराध्य, जो कि हम सबका बहुत बड़ा सौभाग्य है कि हमारे पूर्वजों ने जो हमारे राम का अयोध्या में मंदिर था वो टूटते हुए देखा, लेकिन हम सब का सौभाग्य है कि 500 वर्षों के बाद उसी मंदिर का जीर्णोद्धार और उसकी प्राण प्रतिष्ठा के सहभागी उसके हम बन रहे हैं। इसलिए मेरी ओर से सबको बहुत बहुत बधाई। ये केवल राम का मंदिर नहीं है, ये राष्ट्र मंदिर है, ये एकता का प्रतीक है। पूरा देश ही नहीं तो पूरे विश्व के अंदर जो भी राम को मानने वाले हैं, जो उनके आदर्श को मानने वाले हैं, उसके ऊपर चलने वाले हैं, तो इसलिए लगता है कि आने वाला जो समय है वो राम राज्य का समय अब दिखने वाला है। परिवार के अंदर आदर्श, भाई भाई, पिता की आज्ञा और परिवार के अंदर अनेकों प्रकार के जितने भी आदर्श हैं भगवान राम ने हम सबके सामने रखे हैं, उन आदर्शों के ऊपर हमारा समाज चलेगा तो राम राज्य हम सब के समक्ष आने वाला ही है। तो जो बाईस बाईस तारीख है जिसका हम सबको इंतज़ार था, जो बारह बजकर दस मिनट से एक बजे तक जो वहाँ का प्राण प्रतिष्ठा का जो कार्यक्रम है, उस कार्यक्रम के हम सभी सहभागी बनेंगे, उस सब को हम देखेंगे। तो मुझे लगता है कि इससे बड़ा सौभाग्य हम सब के लिए कोई नहीं हो सकता। और इसके कारण हमारा देश, हमारे की देश की राष्ट्रीय अस्मिता जगने वाली है और इसी के साथ राम राज्य आने वाला है। भारत माता की जय। जय श्री राम।